अस्सलाम वालेकुम, welcome to our channel Miskeen Learning. इस वीडियो में हम देखेंगे anaaj ke naam english, urdu और hindi में और ढेर सारी जानकारियों के साथ। चलिए शुरू करते हैं। हम शुरुआत करेंगे वीट से। वीट यानी गंदम या गेहूं। अब हम गेहूं के अनाज के हिस्सों के बारे में कुछ पढ़ेंगे। वो इसलिए क्योंकि वीडियो में हम कुछ अनाज देखेंगे या अनाज से बनने वाली चीज़ों को देखेंगे जो इनके अलग-अलग हिस्सों से बनते हैं। ये है वीट कर्नल। गेहूं की फसल की सफाई के बाद जो दाने निकलते हैं उसे वीट कर्नल कहते हैं। इसके तीन हिस्से होते हैं। एंडोस्पर्म, ये हिस्सा जो होता है ये सफ़ेद हिस्सा होता है जिसमें स्टार्च होता है। दूसरा ब्रैन, इसे हम चोकर कहते हैं। और तीसरा है वीट जर्म, जिसे हम गेहूं की बीज या शगुफा भी कह सकते हैं क्योंकि इस हिस्से से गेहूं का नया पौधा पैदा होता है। एंडोस्पर्म में काफ़ी स्टार्च होता है और कुछ प्रोटीन होता है। ब्रैन में काफ़ी फाइबर होता है और कुछ विटामिन होते हैं और वीट जर्म में काफ़ी प्रोटीन और विटामिन होते हैं। हमें बाजार में आजकल अलग-अलग किस्म के आटे या ब्रेड मिलते हैं, लाइक होल मील, ब्राउन और वाइट। तो ये क्या होते हैं? Whole meal is made of whole kernel, brown is made of endosperm, ज़्यादातर इसमें एंडोस्पर्म होता है और कुछ जर्म और ब्रैन का हिस्सा होता है। एंड वाइट ये पूरी तरह से एंडोस्पर्म से बना होता है। ये है डुरम वीट। डुरम वीट से काफ़ी सारी चीज़ें बनाई जाती हैं, जैसे पास्ता, सेमोलिना और कूसकूस। पास्ता गेहूं को बॉईल करके और फिर उसे अलग-अलग शेप्स में बनाकर ड्राई किया जाता है। सेमोलिना यानी सूजी। सूजी जो होता है वो कच्चे गेहूं को ग्राइंड करके बनाया जाता है। और कूसकूस क्या होता है, ये असल में सूजी होती है जिसे भाप देकर सुखाया जाता है। ये है रिफाइंड फ्लावर या ऑल पर्पस फ्लावर। इसे हम मैदा कहते हैं। मैदा सिर्फ उस हिस्से से बनता है जिसमें स्टार्च होता है, यानी सिर्फ एंडोस्पर्म से बनता है। ब्रोकन वीट यानी दलिया, ये गेहूं के कर्नल को छोटे-छोटे टुकड़ों में काटकर बनाया जाता है। इंग्लिश में उबाले हुए दलिए को पॉरिज कहते हैं। बलगर, इसे हम बुलगूर कहते हैं।
दलिए और बुलगुर में ये फ़र्क होता है कि बुलगुर को काटने से पहले भाप दिया जाता है और भुना जाता है। फ्रीके ये आजकल हेल्दी वीट के लिस्ट में टॉप पर है। फ्रीके असल में कच्ची गेहूं की फसल से बनाया जाता है। इसमें दाना नरम और हरा होता है। फ्रीके और बलगर मिडिल ईस्टर्न और मेडिटेरेनियन कंट्रीज में ज़्यादा खाए जाते हैं। वर्मिसेली यानी सेवैयाँ या सेवई, ये गेहूं या चावल दोनों की हो सकती है। अब हम गेहूं के अलावा दूसरे अनाजों की तरफ बढ़ते हैं। ये है बकवीट, जिसे हम urdu में सिया गंदुम कहते हैं और hindi में कुट्टू। इसके नाम में वीट ज़रूर है, लेकिन असल में ये गेहूं की कोई नस्ल नहीं है। ये एक पौधे से उगती है। ये है बार्ली यानी जौ, Sorghum यानी ज्वार, टैपियोका पर्ल्स और सागो। टैपियोका पर्ल्स कसावा प्लांट की जड़ों से जो स्टार्च निकलता है उससे बनते हैं। इसे urdu में सागोदाना और hindi में साबूदाना कहते हैं। ये है अमरंथ, इसे urdu में कतीफ़ा कहते हैं और hindi में राजगिरा। ये है कॉर्न, इसे मकई या मक्का कहते हैं। कॉर्नफ्लावर, मकई का आटा या मक्के का आटा। Oats, इसे urdu में जौ कहते हैं और hindi में जई। Oats की भी कई किस्में होती हैं, जैसे स्टील कट, ये कच्चे Oats के दानों को तोड़कर बनाई जाती है, जैसे हम दलिया बनाते हैं। रोल्ड Oats, ये Oats के दानों को भाप देने के बाद उन्हें दबाने या रोल करने के बाद बनते हैं। इंस्टेंट Oats रोल्ड Oats ही होते हैं, लेकिन इन्हें और ज़्यादा पतला बनाया जाता है ताकि ये इंस्टेंटली यानी फ़ौरन पक जाएं। ये है राई, इसका नाम बिल्कुल हमारी राई के दाने की जैसे ही है, लेकिन ये एक अनाज है जो यूरोपियन कंट्रीज़ में बहुत खाया जाता है और ये बहुत हेल्दी भी माना जाता है। राई ब्रेड रशिया और जर्मनी में काफ़ी खाया जाता है। ये है किनवा। प्लीज़ नोट, लिखने में ये किनुआ लिखा जाता है, लेकिन बोलने में किनवा ऐसे कहते हैं। अब हम हमारी मिलेट्स के नाम शुरू करते हैं। ये है पर्ल Millet यानी बाजरा। ये है फॉक्सटेल Millet यानी कंगनी। ये है फिंगर Millet यानी रागी, इसे हम नाचनी भी कहते हैं।
ये है बार्नयार्ड मिलेट यानी सानुआ या सनवा, इसे समा भी कहते हैं। प्रोसो मिलेट, इसे हम चेना कहते हैं। कोदो मिलेट, इसे हम कोदरा या कोदरव कहते हैं। लिटिल मिलेट, इसे समा या कुटकी कहते हैं। अब हम चावल का सिलसिला शुरू करते हैं। ये है वाइट राइस यानी सफ़ेद चावल। ये है ब्राउन राइस यानी भूरे चावल। ये भूरे रंग के इसलिए होते हैं क्योंकि ये अनाज के पूरे दाने से बनाए जाते हैं। ये ज़्यादा रिफाइंड नहीं होते हैं। पार बॉइल्ड राइस यानी उबले चावल या उकड़ा चावल। ये चावल ब्राउन राइस की तरह ही होते हैं, लेकिन इन्हें रिफाइन नहीं किया जाता और इन्हें उबाल कर फिर सुखाया जाता है। ये है ब्लैक राइस यानी काला चावल। ये नॉर्थ ईस्ट इंडिया में काफ़ी खाया जाता है। फ्रेंड्स, इस वीडियो का मकसद सिर्फ अनाजों के नाम इंग्लिश, उर्दू और हिंदी में देना है, लेकिन मैंने आपकी जानकारी के लिए इजाफी मालूमात भी दी है। उम्मीद है आपको इस वीडियो से फ़ायदा होगा। अनाजों के नाम अलग अलग स्टेट्स, कंट्रीज़, कल्चर्स में बदलते रहते हैं। मैंने यहाँ जो कॉमन नेम है वो देने की कोशिश की है। अगर आपको कोई और नाम पता है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारा स्पाइसेस पर बना हुआ वीडियो भी देखिए। मिलते हैं एक और वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।